चेनने से स्री देवी वर्दराजन जी ने मुझे एक रिमाइंडर बेजा है उन्होंने माय गौव पर अपनी बात कुछ इस प्रकार से लिखी है नए साल के आने में अब पांच महने से भी कम समय बचा है और हम सब जानते हैं कि आने वाला नया साल International Year of Millets के तौर पर मनाये जाएगा उन्होंने मुझे देश का एक Millet Map भी बेजा है साथ ही पूछा है कि क्या आप मन की बात में आने वाले एपिसोड में इस पर चर्चा कर सकते हैं मुझे अपने देश वास्यों में इस तरह के जजबे को देखकर बहुती आनन की अनुभूती होती है आपको याद होगा कि United Nations ने एक प्रस्ताव पारित कर वर्स 2023 2023 को International Year of Millets गोशित किया है आपको ये जानकर भी बहुत खोशी होगी कि भारत के इस प्रस्ताव को सत्तर से जादा देशों का समर्थन मिला था आज दुनिया भर में इसी मोटे अनाज का Millets का क्रेज बढ़ता जा रहा है साथियों जो मैं मोटे अनाज की बात करता हूँ तो मेरे एक प्रयास को भी मैं आज आपको शेयर करना चाहता हूँ पिछले कुछ समय से भारत में कोई भी जब विदेशी महमान आते हैं राष्टा अधिक्ष भारत आते हैं तो मेरी कोशिश रहती है कि भोजन में भारत के Millets यहने मोटे अनाज से बनी हुई डिसेज बनवाओं और अनुभव यह आया है इन महानुभाओं को यह डिसेज बहुत पसंद आती है और हमारे मोटे अनाज के समझ में, Millets के समझ में काफी कुछ जानकारियां एकत्र करने का वो प्रयाद भी करते हैं Millets, मोटे अनाज, प्राचीन काल्चरी हमारे अग्रिकल्चर, कल्चर और सिविलाइसर का